हेई एवरीबरन मैं प्रियंका और आज हम बनाएंगे बेबी मॉकेंजे बेबी बूटी देखें तो हम फंदे डालना शुरू करते हैं इस बूटी को बनाने के लिए मैंने यहां पर यह ली हैं दस नंबर की निडल या फिर 3.0 mm और यह देखें और यह यान तो अब हम फंदे डालना शुरू कर रहे हैं तो मैं यहां पर टोटल फंदे 39 डाल रही हूं है । इसी तरीके से हम सभी फंदे डाल लेंगे तो यहां पर दीखें हमारे पास टोटल 39 हैं तो अब पहले बनाएंगे एक सीधी और अर्टे का बार्डर तो देखें, सबसे पहले क्या कि है एक फंदा है यहां प्र लेंगे यहां पर देखें तो दूसरी को इस तरीके से डाल कर एक सीधा बनाईए पिर एक उल्टा बनाईए तो इस पुरी रो में हम एक सीधा और एक उल्टे का बॉडर बनाएंगे या फिर आप वोल सकते हैं एक वन एंड वन का रिविंग करना है तो यह देखे इस तरीके से हम इसमें बनाते भी जाएंगे तो यहां पर देखिए हमने फोर रोज बना ली है अब हमें क्या करना है देखे यह वाला पोशन बनाने है यहां से यह वाला पोशन बनाएंगे पहला फंदा स्लिप किया और तेरा फंदे हम उनको सीधा बनाएंगे देखे इस तरीके से तर्टीन फंदे हमने यहां पर निट वाइस बना लिए है या सीधे बना लिए है इसके बाद में तीन फंदे हम उल्टे बनेंगे या फिर पर वाइस थ्री फंदे यह देखे दो तीन इसके बाद पाँच फंदे हम सीधे बनाएंगे या फिर निट वाइस बनाएंगे फाइब स्टिच इस सीधे के वाँ टू थ्री फोर फाइफ अगें थ्री स्टिचे पर्ल वाइस या फिर ओल्टे एग् दो तीन यह देखे यह बना लिया अब हम इसको यही पर टर्न कर लेंगे यह देखे नेक्स्ट आफ हमें क्या करना है देखे यह फंदा स्लिप किया और तीन फंदे हम सीधे बनाएंगे लिए एक दो फिर यह जो फंदे दिख रहे हैं यहां से में बैक साइट से पल्ड वाइस दिख्खे हैं इनको हम पल्ड वाइस पांचों को बना देंगे तरड आगे लाके देखें वान टू थ्री फोर फाइफ यह बना लिए और तीन फंदे अब हम सीधे बनाएंगे यहां फिर नेट वाइस थ्री स्टिचेस कि अगें टर्ण फर्स्ट श्लिप श्लिप क्या और सॉरी दो फंदे यह जो है इनको पल्ड वाइस वान टू अगें नेट फाइफ वान सीधे फंदे पांच बनाएंगे त्री फोर फाइफ अगें तीन फंदे हम उल्टे बनाएंगे या फिर पल्ड वाइस थ्रे स्टिचेस दो तीन अगें टन अबर तीन फंदे या पांच फंदे या फाइफ फंदे या पार्ल वाइस तो टू तीन फंदे या फंदे या फूर फाइफ बनाना है और मतलब 6 रोज हमें और बनाने हैं सेम पैटर्न फॉलो करते हुए तो देखिए कि अब इसी तरीके से आप टोटल हमारे पास 12 रोज हो जाएंगी 6 और बनाने के बाद में तो अब भी हमारे पास यहां पर यह देखिए तो ऐसे हम सारे कंप्लिट कर ले रहे हैं तो इस तरीके से यह हमें टोटल टैन रोज बन जाएंगी फरस्ट से लेकर लास्ट टैन रोज होंगे हमारे पास तो इनको हम ऐसे ही बनाते चल रहे हैं तो हम 10 रोज बना लेते हैं पूरी आमें 6 तो तो फिर हम आपको दिखाते हैं तो यहां पर आप देखिए कि हमने इसके टोटल यहां से बनाना शुरू किया था बॉर्डर के बाद में वहां से यहां तक हमारे पास टोटल टैन रोज हैं तो देखिए मैं आपको यहां 10 तो हमारे पास total 10 rows है तो हमें क्या करना है यहां पर ही हमिस थेट को कट कर देंगे तो यहां पर दिखिए मैं तर्ट्रैट कर रहे हुँ कि देखिए हमारे पास center में ही जो हमने बनाया था इंच अब यह हमारे पास total 11 तो इन स्टिच्चे को जो हमारे राइट निडल में इनको इसी पे चोड़ेंगे और यहां से हम आठ फंदे उठाएंगे यार आठ के आप फंदे हो जो देखिंगे अब अभंवा तो यह जो देख यहां पर आपको दिख रहा है एक तो महां से उठा लेंगे इस तरीके सेयान करके, एक ही हो गया हमारे पास, दूसरा हम यहां से ले लेंगे, यह देखे, तीसरा यह देखे उठाया हमने, त्फिर चौथा, यह देखे, फिर पांच मां भी हम इसी से उठा लेंगे, देखे, एक, दो, तीन, चार, चार हो गए हमारे पास, पांच मां इसके बैक लोप से आप उठा लेजिए, पांच, छटा, यह देखे, यह देखे, साथ फंदे होगे हमारे पास, और यह आट में लास्ट में उठा लीजाए, यह देखे, तो इस तरीके से हमने, दो, चार, छे, आट फंदे उठा लीए हैं, यह देखे, तो अब हमें क्या करना है, चार फंदे हम सीधे बनाएंगे, देखे, इसको हम साथ में बनाते समय ही, बैंट कर देंगे, एक, दो, और यह जो है, इसको यहाँ पर हम बैंट कर देंगे, देखे, यह वाला थ्रट, तीन, चार, तो देखे, चार फंदे हमने यहाँ पर उठा लिए हैं, मतलब बुन दिये हैं, अब क्या करेंगे, यह जो सैंटर के बीच के फंदे हैं, इन दोनों का एक करेंगे, चार फंदे सीधे बुनने के बाद में, जो 11 फंदे थे, उनमें से हमने चार फंदे बुने, चारपन्दे बुन्ने के बाद में दो फंदों का एक चिया, फिर अब देखिए, पांच फंदे हमारे यहां पर दिख रहे हैं, इन पांचों को सीधा ही बुन देगे, एक, दू, तीन, चार, पांस, ये दिखिया, पांचों को सीधा बुन दिया हमने, आप हमें क्या करना है कि इस तरफ से हम आठ फंदे उठाएंगे जैसे हमने इधर से उठाया था राइट साइट से बैसे हम लेफ्ट साइट से भी फंदे उठाएंगे तो देखे या तो आप सेम निडल यूज़ कर लीज़े या फिर आप कोई दूसरी निडल यूज़ कर ल दो तेन चार पार्च छे साथ और लास्ट में में यहां पे दिख रहा है हम आठ उठा लेगे हैं तो दीके आठ फंदे होगे यहां पे आप देख सकते हैं तो यह जो आप फंदे हैं इनको हम पूरा सीर्य बनाएंगे तो देख लेते हैं दीन छे नौ बारा तेरा चादा पंद्रा तो यह देखें एक दो तीन इस तरीके से बनाते हुए हम जाएंगे तो देखें यहां पर हमने यह पूरी कंप्लेट कर लिया तो आप हमें क्या करना है ऐसे ही हम पांच रो और सीदी-सीदी दोनों तरफ से बनाएंगे तो हमारे पास टोटल छे रोज हो जाएंगी देखें इस तरीके से यह हमने बना ही लिए नेक्स देखें पहला फंदा स्लिप किया इसके बाद में सभी फंदे इस तरीके से नेट वाइज दोनों तरफ से हम पांच रोज बना लेंगे यह देखें तो ऐसे ही आप कंप्लेट कीजिए तो यहां पर हमने टोटल सिक्स रोज बना ली है तो देखें एक दो तीन अगर तीन हमारे पास इधर है तो बैक साइड में देखें हमारे पास तीन है एक दो तीन तो अट मिन्स हमारे पास टोटल हमने सिक्स रोज बनाएं थी तो उसमें हमें दोनों तरफ से तीन तीन यह पर रोस मिली हैं तो आप देखे क्या करना है तो देखे अब हम इसके shaping करेंगे तो एक, दो, तीन, 4 तीन की रोज हमने बना ली है इसके बाद में ये देखे हम इस तरीके से बनाते हुए जाएंगे इस यहां पे देखे हैं यहां तो यह हम बना लेते हैं कि देखिए पहला फंद हम स्लिप करेंगे यह देखिए अब यह जो दो फंदे दिख रहे हैं इनको दोनों का इस तरीके से एक करेंगे यह देखिए नेट टुगेदर हो गया अब 21 फंदे हम सीधे ही बनाते हुए जाएंगे तो देखिए 21 यह देखिए तो यह हमने इतने फंदे के में 21 फंदे बना लिया है हमारे पास यहां पर टोटल 21 स्टिचेज है तो आप इन दोनों का एक करेंगे देखिए दो फंदे एक साथ बना देंगे टो टूगेदर पर आज़ एन किःओ अन दोनोर स्टिच यह देखिए यह हो गया हमारे पास अगेन हम यहां पर एक अपना बनाएंगे सीधा फिर दो फंदों का एक करेंगे यह देखिए नेट टोगेधर हगेन आपव 21 stitches एक साथ बनाते हुए जाएंगे सीधे सीधे तेखे देखे वान टू थ्री 21 बना लेते हैं 20 आप हम दो फंदों का एक करेंगे के सन्दे बनाने के बाद में यह देखे और एक फंदा सीधा बना देजिए सेकंड रो पूरा ही हम सीधा बनाते हुए आएंगे तो यह देखे हमने यह रो कंप्लीट कर ली है तो आप इसके आप देखे क्या करना है है राइट साइड है हम पहला फंदा श्लिप करेंगे सेटेरि आप यह जो दो फंदे में हैं इन दूनों फंदों को इस तरीके से बनाते हुए एक कर देंगे इसके बाद में हम 19 सीधी बनाते ले जाएंगे लेके कि यहां पर देखिए हमारे पास यहां पर 19 फंदे हैं यह देखिए तो अब हम क्या करेंगे यह जो दो फंदे हैं इन दोनों फंदों को दो का एक करेंगे फिर दो फंदे यह हैं इनको सीधा बनाएंगे एक यह देखिए हैं अगेन निट्टू टुगेदर या फिर दो फंदों का एक हाब 19 फंदे अब हम इस तरफ 19 फंदे बनाएंगे देखिए है इस तरीके से देखिए हैं आए नाइटीन फंदे बना लिए यह जो तीन फंदे हैं इन दोनों को दो का एक करेंगे याने टू टुगेदर तरीके से देखिए देखिए दो का एक के और लास्ट वाले को सीधा ही बना देंगे तो यह देखिए हैं बैक साइट से इसको पूरा हम सीधा बनाते हुए इस रोगों कम्प्लेट करेंगे इस तरीके से तो आप इसको पूरा कम्प्लेट कीचे तो यह देखिए हमने पूरा उल्टा बनाना सीधे बना आते हुए वेक साइट से कम्प्लेट कर लिए आप राइट साइट पहला फंदर स्लिप किया फिर यह जो दो फंदे दिख रहे हैं इन दोनों का एक किया आप 17 फंदे हमें सीधे बनाने हैं तो देखिए वान टू 17 तो यह देखिए 17 हो यह हमारे पास आप इन दो फंदों का एक करेंगे आप यह देखिए दो फंदे सीधे बनाएंगे अगें दो फंदों का एक करेंगे और 17 फंदों को सीधा बनाते हुए कम्प्लेट करेंगे एक दो अगें देखिए 17 है 17 अब यह दो फंदे दिख रहें देखिए मैं दो टो टल तीन है यह आपर तो यह दिख रहें दो इनको एक कर दीजिए सीधा बनाते हुए दो का एक और लास्ट वाले को सीधा बन दीजिए अब बैक साइड में इसको हम इस रो को पूरा सीधा बनाते हुए कम्प्लेट करेंगे अगें देखे फ्रेंड साइड स्लिप वान इन दोनों का आप एक बनाना है देखे इस तरीके से दो का एक किया अब फिफ्टीन फंदे हमको सीधे बनाते जाना तो देखे वान टुटीन फिफ्टीन फिफ्टीन हमने बना लिए आप क्या करना है यह जो दो फंदे दिख रहे हैं इन दोनों का एक करना है फिर दो फंदे सीधे बनाने है एक दो अगें निट टोगेधर यह देखें दो फंदों का एक किया फिर से 15 फंदे हम सीधे बनाएंगे देखें एक दो पंद्रा देखें पंद्रा हमने बना लिए फिर क्या करना यह जो दो फंदे दिख रहे हैं इन दोनों फंदों को सीधा बना दीजिए दो का एक और लास्ट वाले को सीधा तो यह देखें मैं राइट साइट की रोग कंप्लीट कर लीए है ना राइट साइड अगें हो अगें देखें पैला फंद अब फंद्रा प्म्राइंगें अब यह जो दो फंदे दिख रहे हैं इन दोनों का एक किया यह देखें, आप 13 फंदे हम सीधे बनाते हुए जाएंगे, तो देखें, 4, 13, यह देखें, 13 हो गया हमारे पास, फिर यह दो फंदे, इनको हम दो का एक करेंगे, यह देखें, यह दो आप दो फंदे हैं, इन दोनों को सीधा ही बना देंगे, अगे इन दो फंदों का एक करेंगे, यह देखें, अब 13 फंदे हम बनाते हुए जाएंगे, सीधे, दो, लास्ट हमारे हमारे पास, तीन का इसे दो का हम, एक कर देंगे, और लास्ट एजवाले को सीधा बना दीजे तो यह देखिए हो गया अगेन देखिए राइट साइड में है हम दो फंदें का एक करेंगे पहला फंदा स्लिप करने के बाद अब 11 फंदें हम सीधे बनाएंगे दो तीन ग्यार यह 11 फंदें सीधे बना लिए आप दो फंदों का एक कीजिए देखिए इस तरीके से दो फंदें सीधे बनाएंगे एक दो अगेन दो फंदों का एक कीजिए और ग्यारा फंदें हम सीधे बनाएंगे देखिए एक ग्यारा बना लिए लास्ट में हमार पास तीन फंदें है तीन में से दो का हम एक करेंगे और एक फंदा सीधा बना दीजिए तो यहां पर आप देख सकते हैं कि हमने यह राइट साइट सेरो पूरी कम्प्लीट कर ली है तो अब हम क्या करेंगे इन फंदों को आफ हाफ डिबाइट कर लीजिए अगर आपको सिलना है तो आप बैक साइट से इसको पूरा बाइंड ओफ करते हुए आए इसके बाद में आप इसको सिल सकते हैं तो मैं यहां पर इसको हाफ आफ अंदे कर ले रही हूं तो देखे एक दूसरी नेडल में तो टोटल हमारे पास यहा एक दो तीन चार आट छे साथ हाट नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदर और यह 15 इस तरह से हमारे एक तरफ हैं देखे तीन छे नौ बारह पंदरह तीन छे नौ बारह पंदरह तो इसको इस तरीके से हमारे तरह लेंगे तो मेरे पास मैं यहां पर डबल पॉइंटे नेडल यूज़ कर रही हूं तो मैं इसको यहां पर निकाल दूंगी यह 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 यहां पर आप देख सकते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं कि मैंने पंदों को जो भी हमारे पास पंदे थी जैसे 30 थे तो 15 इधर 15 इधर करके दोनों को हाफ-ाफ कर लिया है बराबर बांट लिया है अब हम क्या करेंगे इनको यह देखे इस तरीके से रखेंगे इस तरीके से इसको रखेंगे जो इसका राइट साइड पार्ट है इसको हम अंदर की तरफ रखेंगे और रॉंग साइड जो पार्ट है उसको हम आउट साइड रखेंगे तो देखेंगे अब हम इसको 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 बनाएंगे तो देखेंगे नेडल को इस तरीके से डालिए यह देखे इस तरीके से और दूसरे फंदे में भी इस तरीके से डालेंगे और दो फंदे एक साथ बना देंगे देखे ये अगेन एक लूप में इसमें डालेंगे फ्रंट नेडल में दूसरे के बैक नेडल में फंदे में डालके और तोनों को इस तरीके से बना दीजे तो ये देखे हमारे पास इस समय इस नेडल में दो फंदे हैं तो एक फंदे को इस तरीके से हम उतार देंगे अगेन दोनों नेडल से एक फंदे में डालते हुए दोनों का एक किया फिर एक फंदे से बना दिया इस तरीके से के सब्सक्ते था नेडल हो प्रेड कर देंगे तो यह देख आ अप देख सहथे सकते हैं तो आप हम क्या करें गिजशा में यह वाला पॉर मेंuğा नेच चाहिए पेडलल मुस्त балर्म है और किया करेंगे तो देखिएliest tillा ही जो लेफ्ट हंड साइड सन्मेकि जो जो χेंड हैएं उसके हम नीचे भैक लॉभ सिजाएंगे और राइट साइड के चीट में भी एक लूभ सिजाएंग तो देखिए इस तरीके से यहांली तो द तरीके से यहां पर हम हमको यहां पर दिख रहा है तो इस तरीके से हम दोनु तरप के बैक लूप से जाकर इसको से लेंगे यह लेंगे क्लो हुई आता है जो आता है झाल झाल कुपूल कर दीचे तो यह देखिए तो यह देखिए तो यह देखिए हमारा इस तरीके से शिला हुआ दिख रहे हैं तो इसको हम यहीं पर बाइंड कर देंगे टाइट कर देंगे तरीक से नेडल को अंदर डाल कर इसको यह देखिए टाइट कर देंगे तो यह देखिए तो यह देखिए तो इसको बनाने का तरीका आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा वहां पर मैंने जाए व्युदियो बणाया हुआ है तो आप पर जाकर चेक कर सकते हैं कि मैंने इस बटर्फलाई को कैसे बनाया है बनाना बहुत ही आसान है तो इसको मैं बटरफ्लाई से डेकोरेट करूँगी, आप चाहो तो इसको आप प्लेन भी रख सकते हो, यहाँ पर देखिए हमारी दोनों बूटीस भनकर तयार हैं, यह देखिए, तो आप चाहें तो आप इनको प्लेन रख सकते हैं, अधरवाइस आप किसी भी कोई भी एप साथ कमेंट बॉक्स में लिखें कि आपको यह बूटीस कैसी लगी और वेल आइकल जरूर प्रेस कीजिए, ताकि आपको आने वाले समय में नए नए वीडियोस मिल सकें, थाइक यू